तो नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत यहाँ पे PhysicsWallah टीचिंग वाले पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ एक इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी के साथ। बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द है social science और social studies, जैसा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे।
जी।
तो सौरभ सर के साथ आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि सौरभ सर social studies पढ़ाते हैं और यहाँ पे ये पूरा विस्तार में बताएंगे। सबसे पहला जो सवाल होगा सर कि ये जो social science है ये क्या कॉन्सेप्ट है, ये इसका अर्थ क्या होता है?
सर बहुत ही कॉमन सा ये सवाल भी है और जैसे कि आपने देखा होगा sir, common sense is very uncommon, तो इसका आंसर बहुत रेयर है। सवाल बहुत कॉमन है पर आंसर बहुत रेयर है, इसलिए ध्यान से सुन लीजिएगा। सर social science जैसे सामाजिक विज्ञान और social studies जिसे हम सामाजिक अध्ययन बोलते हैं, तो सामाजिक विज्ञान सर मैं यहाँ पे बता देता हूँ, social studies सामाजिक अध्ययन को आप और विस्तार से बताइएगा सर। सामाजिक विज्ञान में क्या है कि सामाजिक विज्ञान हम इसे क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये विज्ञान ही है जो हमें हमारे समाज से जोड़ता है। जो सामाजिक विज्ञान के अंदर हम हिस्ट्री पढ़ते हैं, अगर, अगर मैं किसी छात्र से पूछता हूँ सर कि क्या हिस्ट्री कोई विज्ञान है, तो बोलेगा नहीं सर, हिस्ट्री तो ह्यूमैनिटीज़ का सब्जेक्ट है, हिस्ट्री तो आर्ट्स का सब्जेक्ट है, परंतु yes history is also science, history भी एक विज्ञान है। क्योंकि अगर मुझे पता करना हो कि सिंधु घाटी सभ्यता कितने वर्ष पहले स्थापित हुई या कितने वर्ष पहले उसके अंश थे या वो कितनी पुरानी है, तो मुझे विज्ञान का सहारा लेना पड़ेगा, विज्ञान की तकनीकों का सहारा लेना पड़ेगा, जैसे कार्बन डेटिंग हो गया, रेडियो एक्टिव डेटिंग हो गया, इन सभी फॉसिल्स और जीवाश्म के अध्ययन ये बिना साइंस के पॉसिबल नहीं है, इसलिए सर हम इसे social science बोलते हैं। प्रशांत सर, social studies क्यों बोलते हैं हम इसे?
बहुत अच्छा प्रश्न है। स्टडी का अर्थ मतलब होता है किसी भी चीज का अध्ययन करना। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें सर कि जैसे एक डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, पेशेंट के बारे में अध्ययन करता है, पेशेंट का केस स्टडी देखता है, पेशेंट का बैकग्राउंड देखता है, कब से बीमारियां हैं, उसका सोशल बैकग्राउंड क्या है, उसका साइकोलॉजिकल बैकग्राउंड क्या है, उसके बारे में एक अध्ययन करता है।
जी जी
तो ये अध्ययन जो होता है इसको हम स्टडी कहते हैं। ठीक सोसाइटी के लिए भी जो है यहाँ पे अध्ययन करने के लिए समाज होता है, कल्चर है, कितना उसका, उसकी जड़ें गहरी हैं, उसके अंदर किस तरह के लोग रहते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति कैसी है, उनकी सामाजिक स्थिति कैसी है, उसका अध्ययन करना जो है social study कहलाता है यहाँ पे।
बिल्कुल
और एक और फैक्ट है सर, वो बता दूं कि social science और social study जो स्टडी करवाया जाता है, आ, जैसा हमने आपकी क्लासेस में भी देखा है कि सोशल जो साइंस है वो बड़े बच्चों को पढ़ाया जाता है या बड़ी क्लासेस के लिए होता है, और जो social study होता है वो छो-, छोटे या छोटी क्लासेस के लिए होता है या प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए करवाया जाता है।
जी सर बताइए। जी सर। जी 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 एग्जैक्टली। तो साइंस थोड़ा वो जटिलताओं की तरफ जाता है और प्राथमिक स्तर पे हम जटिलताओं से दूर ही रखते हैं बच्चों को, इसलिए हम अध्ययन की तरफ जाते हैं। ये पर्यावरण में भी आप देख सकते हैं, जैसे इन्वायरमेंटल साइंस है वो हम बड़ी कक्षाओं में देखते हैं और इन्वायरमेंटल स्टडीज़ हम प्राथमिक स्तर पे देखते हैं। तो ये छोटी सी जानकारी, बहुत मोटी जानकारी, बहुत ही, अ, ज़बरदस्त जानकारी आपको रखनी है। तो thank you sir, thank you.
Thank you.